साधकों ने कुछ क्वेश्चन भेजे हैं, उसमें से एक क्वेश्चन है, हिंदुइज्म और Tantra में क्या कनेक्शन है? जो धार्मिक नहीं हैं क्या वो भी तंत्र स्टूडेंट बन सकते हैं? जब कोई भी धर्म नहीं था तब भी साधना की जाती थी, तब भी आध्यात्मिकता थी। धीरे धीरे महापुरुषों ने, संतों, महात्माओं, ऋषियों ने, मुनियों ने एक व्यवस्था की, एक अनुशासन बनाया, एक डिसिप्लिन बनाया, उसका नाम धर्म कर दिया गया। इंसान स्वभाव से ऐसा है कि जब तक वो डिसिप्लिन में नहीं आता वो कुछ करता नहीं है। और जैसे जैसे हम अपने आप को डिसिप्लिन में ले आते हैं तो हमारे अंतर चक्र अपने आप खुलने लगते हैं। हमारे सातों चक्रा का कनेक्शन जो है वो उस ब्रह्मांड से होने लगता है, उस यूनिवर्स से होने लगता है। जैसे जैसे वो कनेक्शन स्ट्रांग होता जाता है, हमारे प्रज्ञा चक्षु धीरे धीरे खुलने लगते हैं, हम उस परमात्मा के समीप जाने लगते हैं, उनको समझने लगते हैं। हिंदुइज्म ने बहुत खोज की है और जहाँ तक सूक्ष्मता से खोज की है, जैसे योगा में ऋषि मुनि जंगल में रहे तो वहाँ उनको कुछ जानवरों से सीखने को मिला, उसी से उन्होंने देखा इंसान को क्या लाभ हो सकता है। किसी मयूर से कुछ मयूर नाच रहा था तो मयूर आसन कैसे किया जाता है, मोर में क्या क्या खूबियां हैं, कैसे वो इंसान प्राप्त कर सकता है। पेड़ को देखा तो पेड़ से भी कुछ सीखा। और शुरू में जब ऋषियों ने किसी भी चीज़ को महसूस किया, जब कोई भी मानव नहीं था, तब अग्नि को देखा, पत्थर से पैदा हुई तो अग्नि देवता कह दिया, अग्नि मिले पुरोहितम कह दी, पुरोहितम कह दिया। वायु को देखा तो वायु देवता कह दिया। जल को देखा तो जल को देवता कह दिया। क्या बात है, हर चीज़ में भगवान नजर आया।
दोस्तों, वही भक्ति है, वही धर्म है कि जो अनकंडीशनल लव, वही भगवान की प्राप्ति है। जब तक हमारे अंतर में अनकंडीशनल लव नहीं होगा, हम तब तक भक्ति को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। जब तक सभी के साथ स्नेह नहीं होगा, तब तक भक्ति को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। धर्म का अर्थ जो आज लिया जा रहा है, जो आज हम सोचते हैं, वो नहीं है धर्म का मीनिंग। धर्म तो सबको जोड़ता है, तोड़ता नहीं है। धर्म सबको इकट्ठे करता है, धर्म कहीं ईर्ष्या नहीं करता। आज हिंदू धर्म जीवित है। आप सोचें, अगर श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ना होते तो हिंदू धर्म की स्थिति क्या होती। हम धर्म को कट्टरता से नहीं देखें, पूरे ब्रह्मांड को धर्म में देखें, सभी जीवों में धर्म को देखें। और हाँ, तंत्र साधना की बात की है आपने। तंत्र साधना के लिए दोस्तों आपको धर्म से बहुत ऊपर उठना होगा। तंत्र सटीक बात, सीधी बात, सीधा कनेक्शन उस परमात्मा के साथ, उन शक्तियों के साथ। उन शक्तियों को प्राप्त करके कैसे लोगों का भला करना, वो तंत्र है। कर्मकांड धीरे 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 भगवान की स्तुति करके ले जाना। तंत्र हीलिंग का दूसरा नाम है। तंत्र से ब्लास्ट होता है, पर दुखद बात है कि कुछ लोगों ने इसके नकारात्मक रूप को ले लिया, बल्कि नकारात्मक के लिए, नेगेटिव के लिए तंत्र में कोई जगह नहीं है, तंत्र में कोई स्थान नहीं है। तो आप कोई भी तंत्र साधना करने से पहले guru का होना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप श्री guru के चरणों में नहीं लगते हैं, तंत्र साधना तो दूर की बात है, आपको दूसरी साधना भी कोई नहीं करनी चाहिए। तंत्र की अपनी विशेषता है कि तंत्र में कुछ भी अपवित्र नहीं होता। तंत्र समग्र को स्वीकार करता है। जैसे फूल के साथ कांटे हैं तो तंत्र कांटों को भी लेता है। कोई इंसान में कमियां हैं, गंदगी है, नेगेटिव है, तंत्र उसको भी स्वीकार करता है। तंत्र मेल में फीमेल में कोई फ़र्क महसूस नहीं करता, बल्कि फीमेल को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देता है। तंत्र साधना का सबसे सर्वोच्च मार्ग है। तंत्र में आप उन शक्तियों से बहुत जल्दी रूबरू हो जाते हो और धीरे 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 आगे बढ़ने लगते हो। तंत्र से धीरे धीरे आप अपने सेवन चक्रा को जागृत करके, आपके सेवन चक्रा का जो कनेक्शन है हमारे शरीर की बहत्तर हज़ार नाड़ियों से है, तो जैसे जैसे सातों चक्रा को ब्रह्मांड से जोड़ते हो, यूनिवर्स से जोड़ते हो, और जुड़ते जुड़ते आपका पूरा कनेक्शन आपकी बॉडी के साथ होना शुरू हो जाता है। और आपके जो सातों शरीर हैं, खास करके सूक्ष्म शरीर की पहले बात आती है, पहले हमारा सूक्ष्म शरीर डेवलप होता है और जैसे जैसे हमारा सूक्ष्म शरीर मजबूत होता है, स्ट्रांग होता है, तो हम उतनी लोगों की ज़्यादा हेल्प कर पाते हैं, लोगों की ज़्यादा मदद कर पाते हैं, खुद ज़्यादा मजबूत हो पाते हैं। इसलिए तंत्र साधना सबके लिए सर्वोपरि है। फिर आगे विस्तार से इसके लिए चर्चा करेंगे। माँ आपके संकल्प पूरे करें, गोल पूरे करें।